एक ये चीज़ है कि ये आउच काट लिया, इसने काट लिया है। ये एक छोटी मछली जितना लग रहा है मुझसे, तो मैं एक फिर एक पकड़ने की कोशिश करता हूँ डोला। आउच, मैं कामयाब हो गया हूँ, ये देखें आप। लेकिन ये निकलने की कोशिश कर रहा है। अगर आप भी डोला के उम्मीदवार हैं तो आप इधर काट रही है, थोड़ा सा मुझे अजीब सा महसूस हो रहा है, तो आप इधर मदीना फ़िश कॉर्नर पे आएँ और इधर से आके आप अपना मनपसंद डोला ले लें। आपने छोटा डोला लेना है या बड़ा डोला लेना है तो यहाँ से आपको ये ज़िंदा डोला मिलेगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान शाहिद इकबाल और आज मैं आपको ज़िंदा डोला दिखाने के लिए लाया हूँ। और मैं ये आपको बताऊंगा कि एक तो इसकी कीमत क्या है, ये कहाँ से लाए हैं, और दूसरा ये आपको ये डोला क्यों खाना चाहिए और ये ज़िंदा डोला, और दूसरा ये Desi Dola है, ये फार्मी डोला भी नहीं है, ऐसे ही ये Desi Dola है।
ये Desi Dola है।
और इस वक्त मैं मदीना फ़िश कॉर्नर पर मौजूद हूँ, शाहदरा रेलवे स्टेशन के एन ओपोजिट ये वाक़या है। ये ज़रा मुझे बताएं यार, ये डोला ज़रा बाहर निकाल के दिखाएं ज़रा, ये पकड़ें ज़रा यार, ये देखें यार कितना <laughs> ये साइज़ का देखें, छूट तो नहीं जाएगा वो। ये देखें, इसे कैरी करना भी मुश्किल है। तो ये एक बड़ी मछली की तरह लग रहा है, इसे मैं पकड़ने की कोशिश करता हूँ, मुझे थोड़ा सा डर भी लग रहा है। आउच, मुश्किल है इसे। ये इतना ये ताकतवर है या इतना मुलायम है, क्या है इसकी वजह?
इसमें ताकतवर भी बहुत ज़्यादा है, ये इसमें बहुत ज़्यादा ताकत है और ये मुलायम भी बहुत ज़्यादा है।
ओए होए होए,
ये फ्रेश ही तो है, ताज़ा।
नहीं पकड़ा जा रहा है। ये एक तो ये देसी डोला होने की वजह से ये हाथ में कैरी करना बहुत मुश्किल है। ये एक मैंने छोटा सा ये डोला अलाए पकड़ा है, तो ये भी मेरे हाथ से निकलने की कोशिश कर रहा है। एक मैं और ये बड़ा पीस पकड़ने की कोशिश करता हूँ और देखता हूँ कि इसमें मैं कामयाब होता हूँ कि नहीं। ये मैंने पकड़ा है, ये इतना सा जो दाना है ज़िंदा डोला का, ये मेरे हाथ में आ गया और ये भी छूटने की कोशिश कर रहा है। ये देखें इसकी ताकत। ये मुझे बताएं कि भाई इसकी कीमत क्या है?
इसकी कीमत भाईजान 450 रुपये पर केजी है।
ठीक है,
ये 450 रुपये किलो बिकता है
ये वाला।
ये वाला।
अच्छा, इसे पकड़ने का ये तरीका कि ताकि आपकी मुट्ठी से तो आगे नहीं ना जाएगा।
ये मुट्ठी से ही लेना, इसे पकड़ने का ये तरीका है, उंगली दो रख के ऐसे पकड़ना ये हमारे हाथ से निकलेगा नहीं।
ये देखें जी, अच्छा, आगे आपकी मुट्ठी आ जाएगी।
जी आगे हमारे
ये देखें जी, ये तरीका भी मैंने इनसे सीख लिया है। अच्छा यार, अगर किसी ने जिस तरह ये छोटा डोला है, ये देखें, ये इस तरह का अगर लेना है तो उसकी कीमत क्या होगी?
जी उसकी कीमत है 400 रुपये पर केजी है, क्योंकि छोटा डोला है, ये शिकार के लिए काम आता है। इसके मुंह में कुंडी लगा के ना पानी में फेंकते हैं मछली पकड़ने के लिए।
ठीक है। अच्छा, ये नहीं, बुनियादी तौर पर ये शिकार वगैरह के लिए इस्तेमाल होता है।
जी शिकार वगैरह जी शिकार ये खा भी लेते हैं लोग, इसका बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनता है और ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है, गोडों के लिए, घुटनों के लिए फ़ायदेमंद होता है।
ये छोटा डोला है, लोग खा भी लेते हैं। ठीक है। अच्छा, ये जोड़ों के दर्दों के लिए, आपका अगर जिस्म में कोई दर्द है उसके लिए ये बड़ा मुआफिक है। और यहाँ मैं आपको एक बात बता दूं कि एक ये चीज़ है कि ये आउच काट लिया, इसने काट लिया है। तो ये मैं बता दूं कि अगर किसी को सांस का मसला है तो उसके लिए भी ये बड़ा मुफीद है। और कहा जाता है कि नहीं नहीं मुझसे पकड़ना मुश्किल आ गया, इसने हाथ पे काट भी लिया ज़रा सा। ये देखें ये कि कितने इसकी जान चेक करें, जान चेक करें इसकी। ये देसी डोला है, देसी है फार्मी है?
ये देसी डोला है, प्योर देसी छप्पड़ का डोला है।
अच्छा, जो मतलब कुदरती बारिश या इस तरह का पानी जमा हो जाता है उसका।
जी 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 उस
इसकी कीमत क्या होगी ये जो बड़ा डोला है?
ये बड़ा वाला है, ये 450 रुपये पर केजी है ये बड़े वाला।
छोटे वाला 400 का, छोटा 400 का।
छोटे वाला 400 रुपये किलो। जी जी, बड़ा 450।
और ये जो बड़ा है ये तो यार है, ये ज़रा करीब ही कीजिएगा कैमरे के, करें ज़रा। ये देखें कि ये एक छोटी मछली जितना लग रहा है मुझसे। तो मैं एक फिर एक पकड़ने की कोशिश करता हूँ डोला। मैं कामयाब हो गया हूँ, ये देखें आप, लेकिन ये निकलने की कोशिश कर रहा है। अच्छा, ये मुझे अगर ये चीज़ मुझे बताएं कि अगर किसी ने आपके पास आना हो तो कैसे आए, क्या एड्रेस है इधर का? मुझे तो पता चल गया, ठीक है कि शाहदरा रेलवे स्टेशन के बिल्कुल अपोजिट है आपका मदीना फ़िश कॉर्नर। इसके अलावा भी कोई और निशानी है?
जी जी, ये साथ में दरबार है बाबा जमील शाह सरकार का, सामने आमना शादी हाल है, साथ में चक्कियाँ बाज़ार है सामने।
चलें जी, ठीक है। तो ये आपको दिखाने का मकसद ये था कि आप जान सकें कि एक तो ये जो ज़िंदा डोला है ये मिलता कहाँ से, इसकी कीमत क्या है, और सैलाब और कोरोना की ये जो वबाएँ और आफात आई हैं उसके बाद ये जो फ़िश है और डोला और स्पेशली ये ज़िंदा डोला है, इसके जो रेट है उस पर क्या असर पड़ा है। और इसके साथ मैंने आपको ये बता दिया है कि आपकी ये हेल्थ के लिए कितना ज़रूरी है। कहा जाता है कि आप एक बार ये Dola Fish खा लें एक सर्दियों में, चाहे एक बार ही, तो पूरी ज़िंदगी आपको सांस का मसला नहीं होगा, जोड़ों में दर्द नहीं होगी। इस तरह कहा जाता है, इस तरह है बातें।
जी जी, ये सच्ची बात है, इसके सांस का प्रॉब्लम नहीं होती है आपको, क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं।
ये देख लें जी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक और शेयर कीजिएगा। और इसके साथ अगर आप भी डोला के उम्मीदवार हैं तो आप इधर काट रही है, थोड़ा सा मुझे अजीब सा महसूस हो रहा है, तो आप इधर मदीना फ़िश कॉर्नर पे आएँ और इधर से आके आप अपना मनपसंद डोला ले लें। आपने छोटा डोला लेना है या बड़ा डोला लेना है तो यहाँ से आपको ये ज़िंदा डोला मिलेगा। इसके साथ ही आप अपने मेज़बान शाहिद इकबाल को इजाज़त दें। अल्लाह निगहबान।